इन्फिनाइट का बेसिकली मतलब यह है कि आप सबसे बड़े नंबर के बारे में नहीं सोच सकते। नेचुरल नंबर वन से स्टार्ट होते हैं और होल नंबर ज़ीरो से स्टार्ट होते हैं। इससे आप ये जान सकते हो कि जितने भी नेचुरल नंबर है सबके सब होल नंबर है। तो नंबर में अगर आप प्लस वन ऐड करोगे तो आपको सक्सेसर मिलेगा, नंबर में अगर आप माइनस वन करोगे तो आपको प्रेडिसेसर मिलेगा। एडिशन करना है तो राइट हैंड साइड में जंप करना है और सब्ट्रैक्शन करना है तो लेफ़्ट हैंड साइड में जंप करना है। सबसे इजी टॉपिक भी यही है और क्वेश्चन भी यहीं से बनेगा। हेलो बच्चों, क्या हालचाल, कैसे है सब? उम्मीद करता हूं यार बहुत बढ़िया तरीके से पढ़ाई चल रही होगी। तो उसी में हम आ चुके हैं Rapid Revision का एक नया चैप्टर लेके फॉर Class 6 स्टैंडर्ड, जिसका नाम है होल नंबर। और ये होल नंबर को कंप्लीट करेंगे हम इन नेक्स्ट 20 मिनट, 20 मिनट में ये चैप्टर को खत्म करेंगे और देखते हैं होने क्या वाला है। ठीक है, फटाफट देखते हैं इस चैप्टर में पढ़ेंगे क्या हम लोग। सबसे पहले नेचुरल नंबर क्या होता है, होल नंबर क्या होता है, बेसिक डेफिनेशंस देखेंगे, प्रेडिसेसर एंड सक्सेसर, उसके बाद ऑपरेशंस इन नंबर लाइन। ये तीन टॉपिक से हम पढ़ेंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक यहां पर predecessor and successor and most easiest topic भी, सबसे इजी टॉपिक भी यही है और क्वेश्चन भी यहीं से बनेगा। टॉपिक कौन सा? प्रेडिसेसर एंड सक्सेसर। ठीक है, चलो आगे चलते हैं और देखते हैं सबसे पहले नेचुरल नंबर क्या होता है। What is natural number? नाम से समझ में आ रहा है, नेचुरल एनी नंबर, कोई भी नंबर जिसको आप काउंट कर सको, कोई भी नंबर जिसको आप काउंट कर सको, या फिर हम बोल सकते हैं काउंटिंग नंबर्स। काउंटिंग नंबर्स को हम बोलते हैं natural number. Sir natural number start कहां से होते हैं? नेचुरल नंबर स्टार्ट होते हैं वन से, टू से और जाते कहां तक है सर? इन्फिनाइट तक जाते हैं। ठीक है सर, यहां पर वन का मतलब ये याद रखना है कि सर हमेशा नेचुरल नंबर वन से स्टार्ट होते हैं और खत्म होते हैं सर इन्फिनाइट में। सर इन्फिनाइट का मतलब क्या होता है? इन्फिनाइट का मतलब आप कितना भी बड़ा नंबर सोच लो, मैं उसमें प्लस वन ऐड करके उससे और बड़ा कर दूंगा। सो इन्फिनाइट का बेसिकली मतलब यह है कि आप सबसे बड़े नंबर के बारे में नहीं सोच सकते, क्योंकि कोई ना कोई आएगा और वो आपने जो नंबर सोचा है उसमें प्लस वन ऐड करके उस नंबर को आपसे बड़ा बना देगा। ठीक है, तो बेसिकली आप बड़े नंबर के बारे में आप बात नहीं कर सकते। शुरू कहां से हो रहा है? मोस्ट इंपॉर्टेंट ये याद रखना है, नेचुरल नंबर शुरू होता है वन से। ठीक है, चलो sir whole number, whole number क्या होता है sir? Whole number basically start होता है आपका जीरो से। ठीक है, कहां से स्टार्ट होगा सर? जीरो से, और जाएगा कहां तक सर? जाएगा सर इन्फिनिटी तक। ठीक है, तो बेसिकली आप क्या बोलोगे सर यहां पर, यहां पर आप ये बोलोगे सर कि जीरो और नेचुरल नंबर, सर जीरो और नेचुरल नंबर के ग्रुप को हम बोलते हैं होल नंबर। सर ऐसा बोल सकते हैं हम? बिल्कुल बोल सकते हैं, क्योंकि सर नेचुरल नंबर हमारा वन से स्टार्ट होता है, तो बेसिकली जो आपका नया ग्रुप बन गया वो सेम टू सेम वही है जो हमने ऊपर लिखा था। ठीक है, तो बेसिक डिफरेंस जो आपको पता होना चाहिए, नेचुरल नंबर वन से स्टार्ट होते हैं और होल नंबर जीरो से स्टार्ट होते हैं। ठीक है, इसी तरीके से हम पढ़ेंगे और आगे देखते हैं sir relation between natural number and whole number. ठीक है, चलो सबसे पहले मैं बोलता हूं मेरे पास एक डब्बा है जिसके अंदर सारे के सारे नेचुरल नंबर है, जिसके अंदर सारे के सारे नेचुरल नंबर है।
ठीक है सर, मैंने एक और डब्बा बनाया जिसके अंदर नेचुरल नंबर बन गया। ठीक है, तो यहाँ पर आप क्या देखोगे, अगर मैं इसमें ये नए डब्बे में कुछ ना कुछ तो ऐड करूँगा, अगर मैं ये नए डब्बे में जीरो ऐड कर दूँ तो ये जो बड़ा वाला डब्बा कहलाएगा वो आपका क्या रहेगा, होल नंबर। होल नंबर। इससे आप ये जान सकते हो कि जितने भी नेचुरल नंबर है सबके सब होल नंबर है, जितने भी नेचुरल नंबर है सबके सब होल नंबर है, क्योंकि आप देख सकते हो क्योंकि होल नंबर क्या होता है, होल नंबर बेसिकली जीरो से स्टार्ट होकर वन टू थ्री तक जाता है और आगे इन्फिनाइट तक। सिमिलरली नेचुरल नंबर वन से स्टार्ट होता है, थ्री से और कहाँ तक जाएगा सर, इन्फिनाइट तक जाएगा। ठीक है, तो इसके बेसिस पे चलो हम कुछ क्वेश्चन करते हैं और देखते हैं स्टेट वेदर ट्रू और फॉल्स। यहाँ पर ये पूछा गया है जितने भी नेचुरल नंबर है सबके सब होल नंबर है, ट्रू या फॉल्स, ट्रू या फॉल्स। देखो जितने भी नेचुरल नंबर है सर, देखो नेचुरल नंबर क्या है, one two three and so on. Sir whole number क्या है, जो जीरो से स्टार्ट हो रहे हैं और इन्फिनाइट तक जा रहे हैं। ठीक है, तो अब मेरा क्वेश्चन है आपसे, अब मेरा क्वेश्चन है आपसे सर वन क्या होल नंबर है, वन क्या होल नंबर है, आप बोलोगे हाँ सर। टू होल नंबर है, आप बोलोगे हाँ सर। थ्री होल नंबर है, आप बोलोगे हाँ सर। इसका मतलब जितने भी नेचुरल नंबर है सबके सब होल नंबर है। That means the given statement is completely true, that means the given statement is completely true. ठीक है सर, आगे चलते हैं। All whole number are natural number, क्या ये जो लिखा है वो सही है? चलो देखते हैं sir. Zero one two three and so on के सेट को हम होल नंबर बोलते हैं, और सर जो नंबर वन टू से चालू हो थ्री जाए और उसके बाद आगे आगे बढ़े, इसे हम नेचुरल नंबर बोलते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर क्या बोला है, जितने भी होल नंबर है, तो मैं बात कर रहा हूं क्या जीरो, क्या जीरो आपका नेचुरल नंबर है, क्या जीरो आपका नेचुरल नंबर है? तो आप बोलोगे सर नहीं, आप बोलोगे sir big no, big no, भैया नहीं, जीरो आपका नेचुरल नंबर नहीं है, इसलिए all whole number are natural number आप नहीं बोल सकते, ये बिल्कुल गलत लिखा हुआ है। यहां पर आप लिख दोगे क्या, फॉल्स, यहां पर आप लिख दोगे सर फॉल्स। क्लियर है? तो आई होप आपको नेचुरल नंबर और होल नंबर समझ में आ गया होगा। आगे चलते हैं और देखते हैं सर प्रेडिसेसर क्या होता है। प्रेडिसेसर क्या होता है, इस वाले फोटो की मदद से आप समझ सकते हो कि कोई भी नंबर, फॉर एग्जाम्पल मैं कोई भी नंबर लूं, वो नंबर को मैं बोलता हूं एन, अगर मैं उसमें माइनस वन कर दूं, उस नंबर में मैं माइनस वन कर दूं तो एन का प्रेडिसेसर मुझे मिल जाएगा। ठीक है, क्या मिल जाएगा मुझे, एन का प्रेडिसेसर मिल जाएगा। आई होप आपको ये चीज समझ में आ रही है जो मैंने बताया। फिर से बताता हूं, ध्यान से सुनना। प्रेडिसेसर क्या होता है, कोई भी नंबर ले लो एन, उसमें अगर मैं माइनस वन कर दूं तो मुझे जो आंसर मिलेगा वो नंबर का क्या मिलेगा, प्रेडिसेसर। वो नंबर का क्या मिलेगा, प्रेडिसेसर। प्रेडिसेसर मतलब एक नंबर पहले, प्रेडिसेसर मतलब एक नंबर पहले। या इसका मतलब अगर मैं लिखता हूं 99 तो सर 99 का प्रेडिसेसर क्या होगा, माइनस वन कर दो, 98 आ जाएगा। ठीक है सर, अगर मैं लिखता हूं 984, सर इसका मुझे प्रेडिसेसर निकालना है, माइनस वन कर दो, ठीक है, 983। सर और बड़ा नंबर ले लो आप 1000, माइनस वन कर दो, आंसर क्या आएगा सर? 999। आप कोई भी नंबर लो, कोई भी नंबर लो, अगर आपको प्रेडिसेसर निकालना है तो आपको माइनस वन करना पड़ेगा, आपको माइनस वन करना पड़ेगा। क्लियर है सर? आगे चलते हैं। सर सक्सेसर क्या होता है? सक्सेसर मतलब आगे वाला। भैया आप कोई भी नंबर लो, उसमें अगर आप प्लस वन करोगे, कोई भी नंबर लो, उसमें अगर आप प्लस वन करोगे तो आपको क्या मिलेगा? सक्सेसर, आपको मिलेगा सक्सेसर। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल मैं लिखता हूं 899, उसमें मैं प्लस वन ऐड करता हूं तो 899 का जो सक्सेसर होगा वो होगा 900। आई आई होप आप इसको प्लस वन करके आगे बढ़ा सकते हैं। ठीक है, उसके बाद और कोई नंबर ले लो 984, कितना भी बड़ा नंबर ले लो 1984, उसमें अगर मैं प्लस वन ऐड करूंगा तो मेरा आंसर आएगा 1985। तो सर बेसिकली आपको याद रखना है प्रेडिसेसर में एक नंबर पहले होता है और उसके बाद सक्सेसर में एक नंबर आगे होता है। ठीक है, ये डायग्राम की मदद से आप समझ सकते हो कि सर अगर ये नंबर है, अगर ये आपका नंबर है तो नंबर में अगर आप प्लस वन ऐड करोगे तो आपको सक्सेसर मिलेगा, नंबर में अगर आप माइनस वन करोगे तो आपको प्रेडिसेसर मिलेगा। ठीक है, इस पे बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं, इसमें क्वेश्चंस अच्छे से करना। ठीक है, चलो, और बहुत इजी टॉपिक है, मैंने शुरू में ही बोला था इजीएस्ट टॉपिक और क्वेश्चन भी यहीं से बनते हैं। ठीक है, चलिए एडिशन और नंबर लाइन। बेसिकली हमें क्या करना है, नंबर लाइन में एडिशन करना है। हमेशा याद रखना जब भी हम एडिशन करेंगे नंबर लाइन में, we always have to jump on right hand side, we always have to jump on right hand side. हमारा जो जंप होगा वो हमेशा राइट हैंड साइड में होगा। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं लिखता हूं सेवन प्लस थ्री, अब आप बोलोगे सर ये तो बहुत इजी क्वेश्चन है, लेकिन मैं बोल रहा हूं seven plus three is equal to ten, we know, but how to add on number line. Number line में कैसे ऐड करें, तो आपको सबसे पहले खड़ा होना पड़ेगा सेवन में। ठीक है, सेवन में खड़ा होना पड़ेगा। जंप कहां लेना है सर? राइट में। सर राइट में कितने बार जंप लेना है? ये जो लिखा है ना उतने बार जंप लेना है, तीन बार जंप लेना है। लो सर तीन बार जंप, एक दो तीन। ठीक है, सात से चले और दस में आके गिरे। ठीक है, सात में चले और दस में आके गिरे, तो बेसिकली आप बोल सकते हो कि सर आपका आंसर क्या आएगा, आपका आंसर आएगा टेन। ठीक है, चलो बहुत बढ़िया। Sir subtraction on number line, subtraction on number line याद हमेशा रखना कि सर जंप हमेशा, जंप हमेशा कहां करेंगे, लेफ्ट हैंड साइड में। जब भी सब्ट्रैक्शन करेंगे लेफ्ट हैंड साइड में जंप करेंगे। रिमेंबर, हमेशा मेरी बात ये वाली याद रखना, एडिशन करना है तो राइट हैंड साइड में जंप करना है और सब्ट्रैक्शन करना है तो लेफ्ट हैंड साइड में जंप करना है। ठीक है, चलो sir same seven minus three अगर मैं करूं तो हमें पता है सर फोर आएगा, we know that it will come four. Sir यहाँ टेन आया था, हमने लिखा था, ठीक है, यहाँ भी लिख देते हैं इज इक्वल टू टेन। ठीक है, चलो सर सबसे पहले जो पहला नंबर है ना वहां पर आके खड़े हो जाओ, बहुत प्यार से सर खड़े हो गए। ठीक है सर, अब क्या करना है, माइनस थ्री करना है, माइनस थ्री। सर माइनस में कहां जंप लेना है, लेफ्ट में। लो सर लेफ्ट में जंप, एक दो तीन, कितने बार बोला है, तीन बार बोला है, तीन बार जंप ले लो भैया। सात से चले चार में आके गिरे, बेसिकली यही बोलेंगे। तो आप क्या बोल रहे हो, seven minus three is equal to four. किस तरीके से आपको नंबर लाइन में रिप्रेजेंट करना है ये आना चाहिए, इसमें बेसिक बेसिक क्वेश्चन आपको आते हैं। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं और बोलते हैं multiplication on number line. Number line में किस तरीके से मल्टीप्लाई करें, तो क्या करना है, फॉर एग्जाम्पल अगर मैं लिखता हूं यहां पर फोर इंटू थ्री, ठीक है, तो ये आप लोग को पता है। लेकिन यहां पर आपको क्या पता है, फोर इंटू थ्री को मैं ये भी लिख सकता हूं four plus four plus four, ठीक है। बेसिकली आपको यही तो होता है, फोर इंटू वन का मतलब क्या होता है, चार को मैं एक बार लिख रहा हूं सर। फोर इंटू टू का मतलब होता है चार को मैं दो बार लिख रहा हूं, ठीक है। फोर इंटू थ्री का मतलब होता है चार को मैं तीन बार लिख रहा हूं, इस यही तो मतलब होता है, ठीक है। चलो, तो सबसे पहले कहां पर खड़ा होना है सर, चार में। तो ये क्या हो जाएगा आपका, जहां पर आप खड़े हो ये हो गया आपका फोर इंटू वन, ठीक है सर। इसके बाद आपको क्या करना है, एक बार जंप लेना, मतलब चार, एक सवाल एक दो तीन चार, कहां पर आके खड़े हो गए सर आप, आठ में खड़े हो गए। तो ये क्या हो जाएगा सर आपका फोर इंटू टू। या फिर अगर आपको नंबर लाइन में दिखाना है तो आपको ऐसा एक एक करके नहीं दिखाना है, आपको डायरेक्टली यहां से चलना है और ऐसा करके चार जंप लगा के आप यहां पर आओगे, चार जंप लगा के डायरेक्ट आप यहां पर आओगे सर। इसके बाद एक दो तीन चार, चार जंप लगा के आप कहां पर आओगे सर, बारह में आओगे। कहां पर आओगे सर, ट्वेल्व में आओगे, ठीक है। तो आपको क्या लिखा है, four plus four plus four, तो चार के हमें तीन बार जंप लेना है, ठीक है। पहली बार में तो हम यहीं पर हैं, दूसरी बार में आप यहां पर आएंगे और यहां पर हम आ जाएंगे फोर इंटू थ्री में, फोर इंटू थ्री में। बहुत बेसिक है, इस तरीके से आप क्वेश्चन कर सकते हो, मल्टीप्लीकेशन, सब्ट्रैक्शन और उसके बाद एडिशन। ये आपके सिलेबस में था, आई होप आपको समझ में आया होगा। ये आपके लिए मैंने होमवर्क क्वेश्चन दिया है, बहुत बेसिक बेसिक कि आपको प्रेडिसेसर लिखना है, सक्सेसर लिखना है और ट्रू फॉल्स बताना है, ठीक है। इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है। आई होप आपको क्लास समझ में आई होगी। कम से कम समय में हमने पूरा चैप्टर को रिवाइज करने की कोशिश की है, समझ में आया होगा। Thank you so much.